नमुश्कार महुप्रिया आज है साथ दिसंबर चुले जानते हैं भिहार की 25 बड़ी खबरों को SBI ने 85-100 अपरेंटिस के लिए निकाले भरतिया State Bank of India ने 85-100 अपरेंटिस भरती के लिए आवेदन की आखरी तारीक 10 दिसंबर 2000 भी इस्तेकी है अपरेंटिस शिप के लिए आवेदन करने के च्छो को मिद्वारों को सलाह दी गई है कि वे आखरी तारीक से पहले आवेदन करें भारतिय स्टेट बांग ने 85-100 अपरेंटिस प्रस इक्षुकों को भरती के लिए 20 नवंबर 2020 की देश भर के वेदन जोन के लिए आवेदन प्रकरिया शिरू करवा दी थी SBI अपरेंटिस के लिए आवेदन SBI की वेबसाइट sbi.co.in पर जाकर कर सकते है SBI अपरेंटिस शिप भरती परीक्षा का योजन जनवरी 2021 में होने क्यों मीट जट आई गई है पटना की गांधी संग्र हाले में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास दार्शनिक स्थाल के तौर पर यह भी बेहत प्रसिद स्थाल है 1917 में स्थापतिया बिहार का पहला संग्र हाले है यहां आपको 20 करोर वर्ष पुराने व्रिक्ष का अविशेश देखने को मिलेगा यहां देखने योगी काफी चीजे मौजूद है बौध हिंदू मौरे गुप्तकाल से जोड़े विभिन चीजे सुरक्षित रखी गई है लोग ऐसे जादुगर के नाम से भी जानते है सम्विधान निर्माता भीमराव अंबेटकर की पुनितिति पर राजधानी में दी गई श्रधाजरी महान समात सुधारक और विदवान बाबास साहिब ने 6 दिसंबर 1956 को दिल्ली सित अपने घर पर आखरी सास ले थी सम्विधान निर्माता भीमराव अंबेटकर की पुनितिति को लेकर पटना के जुलाधिकारी ने कई पदा अधिकारियों और गंडमाने लोगों के साथ माल्यारपन कर श्रधाजरी अर्पित की इस मौकी पर जुलाधिकारी कुमार रवी ने हाई कोट के पास थे डॉक्टर भीमराव अंबेटकर की प्रतिमा पर माल्यारपन कर उन्हें श्रधाजरी दी वहीं माहा परिन निर्वान दिवसपर बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने भी बाबा साहिब लॉक्टर भीमराव अंबेटकर को नमन किया कोरोना के मिले 500 से ज्यादा मामले वास्ते विभाग के तरफ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 585 मामले सामने आए हैं जिसकी बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर 2,49,126 पर पहुँच गई है मही प्रभावित टॉप 3 जिलों की संख्या की बाद करें तो पटना में 261 मामले सामने आए हैं मुजफरपूर में 27 मामले सामने आए हैं मही कटिहार में 26 मामले सामने आए हैं वही अब तक कुल मिलाकर 2,324,438 लोग ठीक हो चुके हैं 9 दिसंबर के बाद बिहार में पढ़ेगी कडाके की ठंड बिहार में कडाके की ठंड पढने वाली है मौसम विज्यानिकों की माने तो बिहार में 9 दिसंबर के बाद से बिहार में कडाके की ठंड पढने वाली है परवतिय इलाकों में पश्चमी विभोक्ष की वज़े से और बारिश के सिती बनी हुई है अगले कुछ दुरों में पश्चमी विभोक्ष का असर मैदानी इलाकों में दिखेगा 9 दिसम्बर से सुबे के अधिकतर शेहरों का तापमान नीचे आएगा बरफीली हवाओं के प्रवाह की वज़े से कंकनी बढ़ेगी और नियुंतम पा में बीटे के एक छात्र को D.E. Shaw India Software Private Limited में 47 लाख रुपए सालाना का पैकेज मिला है 2021 पासिंग बैच के लिए IIT पतना में चल रहे है प्लेस्मेंट सीजन के लिए यह अब तत का सबसे अधिक घरेलू आफर है इसके लावा IIT पतना से 6 छात्रों को लाखों का पैकेज मिला Amazon से 31.97 लाख Microsoft ने 43.59 लाख रुपए का पैकेज एक बीट एक छात्रों को उफर किया है इसके साथ ही 4 छात्रों को Coordination Innovation Life दवारा 23.59 लाख रुपए का पैकेज उफर किया गया और 3 छात्रों को Games Craft दवारा 32 लाख का पैकेज उफर किया गया है बिहार के आनंद कुमार जल्द दिखेंगे KBC में बिहार के आनंद कुमार और सुपर 30 के संस्थापक जल्द ही KBC में नजर आने वाले हैं मिली जानकारी के नुसार शो के 51 और 61 इसके साथ 62 एपिसोड में बतौर एक्सपोर्ट प्रती भागियों की वदद करते दिखेंगे मैथमेटिशन आनंद कुमार 7 दिसंबर यानि सोंबार को टेली कास्ट होने वाले शो के 51 एपिसोड के साथ साथ 21 और 22 दिसंबर को टेली कास्ट होने वाले 61 और 62 एपिसोड में भी दजर आएंगे आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे इससे पहले आनंद कुमार साल 2017 म बतौर प्रतिभागी शामिलो कर के बीसी में 25 लाख रुपए जीत चुके थे आज बिहारी पैचान में हम बात करेंगे प्रकास ज्या के प्रकास ज्या चंपारण बिहार के रहने वाले हैं प्रकास ज्या का करियर शुरु आत्मिये डॉक्यमेंटरी अंडर दबलूक से हु इस दौरान उन्होंने बिहार के दंगो के उपर एक शॉर्ट फिल्म बनाए जिसे रिलीज होने के कुछ दिन बाद ही बैन कर दिया गया लेकिन प्रकास को उच शॉर्ट फिल्म के लिए नाशनल वार्ड से समानित क्या गया था किसानों के समर्थन में 8 दिसंबर को बुलाए गया बंद का वामदलो निकिया समर्थन तीनों क्रिश्री कानूनों की वापसी सहित साथ सूतरी मांगो पर अखिल भारतिये किसान संगर्ष समनवे समीती के आवाहन पर 8 दिसंबर के भारत बंद को वामदलों ने समर्थन देने कारने ने लिया है CPI, CPM, भागपा माले, Forward Block और RSP के राश्ट्री अस्तर पर हुई बैठक के आलोक में श्रनिवार को इन पार्टियों के राजस्तर के नेताओं ने सयुक्त बायान जारी करके यह जानकारी दिया आपको बता दे अपनी विभिन मांगों को लेकर किसान कई दिनों से लगातार सडकों पर उत्रह और प्रुशी कानून का विरोध करने में लगे हुए है अफसरों के तरफ से ग्रामीन सरकों की समीक्षा करने की कही कई बात राज्यों की एक लाख बीस हजार ग्रामीन सरकों की वरतमान स्थिती पर विभाग निक के अफसरों ने समीक्षा शुरू कर दी है जिसके तहित ग्रामीन विकास मंत्री विजय चौधरी के पास अन्य चार विभाग की जिमेदारी भी है मंत्री मंडल विस्तार के बाद यह विभाग किसके पास होगा यह अफिल हाल तै नहीं है हालाकि इसके बावजूद विभाग के सचिफ पंकज पाल लगातार योजनाओं की समीक्षा कर रहे हैं ग्रामीन विकास विभाग द्वारा चलाई जारही योजनाओं की मंत्री स्तर पर अभी समीक्षा शुरू नहीं हुई है कि अभी विभागों के विस्तार समीक्षा नहीं की गई है लेकिन अधिकारियों से जो जानकारी प्राप्त हुई है इससे स्पष्ट है कि राजुमे विकास के काम बिना रुकावर चल रहे हैं बिहार यूपी से बंगाल के लिए शुरू होगी स्पेशल ट्रेने नए साल से पहले इंडियन रेलवे ने बिहार यूपी और बंगाल के यात्रियों को नया तौफा दिया है जिसके तहत रेलवे ने अपनी तरफ से 12 दिसंबर से सियाल देह बलिया एक्सप्रेस चराने का एलान कर दिया है रेलवे के इस फैसले से लाख हुई यात्रियों को रहात मिली है आपको बता दे रेलवे ने COVID-19 के कारण मार्ट से इन ट्रेनों को बंद कर रखा था पुर्वमदर रेल ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दिया और बताया है कि 12 दिसंबर से सियाल देह स्टेशन से ट्रेन खुलने वाली है इतना ही नहीं रेलवे ने यह भी साफ किया है कि अगले आदेश तक यह ट्रेन इन रूटों पर चलाई जाएंगी हाला कि अभी साफ कहा गया है कि यात्रा के दौरान यात्रियों को कोबर्ट-19 के प्रोटोकॉल का पालन करना होगा जो भी नियम जारी किये गये है वो यात्रा के लिए जरूरी है और उसी का पालन करना अनिवारे होगा पतना को वायू प्रदोशन से निजात दिल्वानी की पहल हुई शुरू राजधानी पतना की हवा में राजधानी वासियों की नाक में दमका रखा है वही अब पतना की आबो हवा को फिर से साफ करने के लिए प्रसाश्री ने अपनी तरफ से पहल शुरू कर दी है मिली जानकारी के नुसार नए साल में राजधानी की सरकों पर 50 नई CNG बसों का परेचालन शुरू होगा इन बसों के लिए टेंडर का काम फरवरी मार्च तक पूरा कर लिया जाएगा इसके बाद नई बसों को अपरेल तक सरकों पर उतार दिया जाएगा परिवहन निगम इस तशा में तेजी से काम शुरू कर चुका है फिलहाल राजधानी की सरकों पर 20 CNG बसों का परेचालन होगा यह पुरानी डीजल बसे थी जिन्हें CNG में कनवर्ट किया गया था आपको बता दे नई साल में आने वाली बसे नई होंगी और CNG से ही चलेंगी मुख्यमंदर नितिशकुमार ने दलित आबादी वाले गाउं को आदर्श बनाने का किया एलान बिहार के मुख्यमंदर नितिशकुमार की सरकार अब पित्रे और दलित बाहुले गाउं को सवारने का काम करने वाली है जिसके तहत ऐसे सभी गाउं को आदर्श गाउं बनाने की तयारी शुरू है इसके लिए कुछ पैमाने भी तैय कर दिये गे हैं जिसके तहत प्रतेक गाउं को इंटरनेट से जोडने की सुविधा बहाल करवाई जाएगी पटना हाई स्कूल में आयोजित होने वाले फिजिकल टेस्ट के पहले ही पूरी तैयारी की जा चुकी है पटना हाई स्कूल में रेजिस्ट्रेशन के साथ दूसरे काउंटर की विवस्था भी करवा दी गई है आज फिजिकल टेस्ट का पहला दिन है लहाजा आज का दिन एह माना जा रहा है केंद्रिये चैन परिश्वत की तरफ से आयोजी तिया फिजिकल टेस्ट आज से शुरू होने वाला है जो की 30 जनवरी तक जारी रहेगा आपको बता दे कोविड-19 के कारण अधिक्तम 400 अभियर्थियों को ही बुलाए गया है उपेंद्र कुश्वाह और मुख्यमंत्रे नितीश कुमार के बीच नहीं बनी बात विहार चुनाफ में पठखनी खाने के बाद नितीश कुमार से मिलने पहुचे उपेंद्र कुश्वाह की मुलाकात के बाद कयासों के बाजार गर्म हो गये थे हाला कि इन दोनों के बीच क किसी तरे की बात नहीं बनी इसका अंदाजा उपेंद्र कुश्वाह की बात से ही लगाये जा सकता है। बिहार में मंडी कानून में हुए बदलाव का विरोध करने उतरेगी कॉंग्रेस कृशी कानून के विरोध में कॉंग्रेस भी अब बैदान में उतरने वाली है और यही कारण है कि कॉंग्रेस लगातार किसान की तरफ से किये जा रहे है विरोध का समर्थन कर रही है हाला कि अभी यह विरोध बिहार की सरकों पर भी देखने को मिलने वाला है जो इसके लिए बिहार की विपक्ष्षी पार्टिया सक्रिय हो चुकी है बिहार प्रदेश कॉंग्रिस किसान प्रकोष्ट ने इसको लेकर बैठक भी की है इस बैठक में पार्टी के रास्ट्रे महा सचे और वरिश नेता तारिक अन्वर भी शामिल हुए थे इस दोरान उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस बिहार में हुए मंडी बदलाव नियम का उतरने वाली है दोस्त की शादी में पहुँचे विधायक जी बन गए ड्राइवर बिहार के मकदूमपूर के राजित विधायक सतीश कुमार दास के विधायकी छोड़ कर ड्राइवर के रूप में बीते दिन नज़र आए विधायक जी बारात में तो शामिल हुए ही उन् लोजपा ने रामविलास पासवान को भारत रत्र देने की कही बात भारत रत्र संविधान निर्माता बाबा साहे बंबेटकर की पुन्यतिती पर लोजपा ने अपने पार्टी के संस्थापक रामविलास पासवान को भारत रत्र देने की मांग की है लोजपा के प्रदेश आपक रामविलास पासवान के छोटे भाई पशुपती कुमार पारस ने दावा किया है कि पार्टी के सभी सांस दरास्ट्रे धेक्ष चुराग पासवान के नेतरत्व में एक जुट है आपको बता दे कुछ दिनों पहले लोजपा धेक्ष के इस्तीफे की मांग पार्टी के तेजस्वी आदफ की बॉखलाहट साफतार पर देखने को मिल रही है और यही कारण है कि तेजस्वी आदफ ने बॉखलाहट में अपना बयान जारी किया है जिसके तहत उन्हा ने कहा कि डड़पोक और बंधक खिमंत्री की अगवाई में चल रही विहार की कायर और निकम आना भी हो तो भी हम तैयार है तब तक जारी रहेगा जब तक कि इंद्री सरकार कानून को वापस नहीं ले रहेती इसके साथ ही हमारी यह भी मांग है कि सरकार अब किसानों से 1800 रुपे प्रतिक विंटल के हिसाब से धान की खरीदारी करें भारत के तिहास में आज की तारी कई कार्णों से दर्ज है भापस से चलने वाला पहला जहाज इंटरप्राइस आज ही के दिन 1825 में कॉलगता पहुचा था देश में 1856 में पहली बार आधिकारी कुर्प से हिंदू विद्वा का विवा कराए गया था साल 1949 में आज ही के दिन भारतिय सोश्रस्त्रबल फ्लागडे मनाय जाता है भारतिय गोलफर जीव मिलखा सिंग ने 2008 में आज ही के दिन जपान टूर का खिताब जीता था भारतिय अभिनेता, हास्ते कलाकार, राजनेतिक, व्यंगकार, नाटककार, फिल्म निर्देशक और अधिवक्ता, राम स्वामी ने दुनिया को आज जी की दिन साल 2016 में अलविदा कहा था भारत ने लगातार दूसरे T20 माच में दर्ज की जीत, दो ODI हारने के बाद भारत अपनी गलतियों को सुधार कर मैदान में उतर चुका है और यही कारण है कि भारत ये तीम को लगातार दूसरे माच में भी जीत मिली है आस्ट्रेलिया ने पहले बल्ले बाजी करते वे कप्तान मैथ्यू वेड ने अंठावन और स्टीव स्मित ने 43 की पारी खेली थी इसके साथ ही 194 रन का लक्ष भारत को दिया था भारत की तरफ से तेज गेंबास टीन ट्राजन ने 20 रन देकर दो विकेट जटके भारत ने ऑस्ट्रेलिया से मिले 195 रनों के लक्ष को चार विकेट खोकर हासल कर लिया टीम की तरफ से शिखरदवन ने 52, कप्तान विराट कोहली ने 40 जब की हादिक पांड्या ने 42 रनों की शांदार पारी खेली कृष्णा ने साधाफ ने मामा गोविंदा पर निशाना कॉमेडिन कृष्णा अभेशेक का मामा गोविंदा पर बयानबाजी रुकने का नाम ने ले रहा है हाले में दगबल शर्मा शो में नवाजुदीन सिद्धी की महमान बन कर आये थे इसी बीच कृष्णा स्टेज पर आते हैं और नवाजुदीन की तारीफ करते हैं कहते हैं कि वो एक टैलेंटेड आक्टर है मजाक में नवाजुद्दीन कहते हैं कि वो हर किसी को शो में प्रमोट करते हैं इस पर कपल उनसे पूछ रहे हैं कि इनके मामा का क्या खयाल है इस पर कृष्णा अभिश्वेक कहते हैं कि मामा खुद का प्रमोशन करके गैना अभी मैं वैसे भी जानबूच कर उनके एपिसोड का हिस्सा नहीं बना था क्योंकि मैं बिजी था इसकी बाद कृष्णा कई जोक मार कर लोगों का एंटेटेन्मेंट करने लगते है अपने सभी यूजर के लिए WhatsApp जल्दी एक नया फीचर लेकर आ रहा है WhatsApp लगभग हर मही ने अपने फीचर में अपडेट करता रहा है इसी कड़ी में WhatsApp जल्दी desktop और laptop पर voice और video calling फीचर लाने जा रहा है The Guardians, Alex, Heron के tweet के मताबिक इस फीचर की अभी बीटा स्टेज में टेस्टिंग जा रही है यह फीचर अभी WhatsApp पर मौजूद नहीं है आपको बता दे अभी WhatsApp पर audio और video call के सिर्फ स्मार्टफोन से ही मुम्किन है WhatsApp ने सिलेक्टिड यूजर के हूँ यह फीचर टेस्ट करने के लिए भीजा है एक नए WhatsApp बीटा वर्जिन में नए फीचर को इस्तमाल करते वे दिखाए गया है अब आईए जानते हैं सराफबाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव अगर हम सराफबाजार की बात करें तो सोने का भाव 6 दिसंबर को 22 कैरेट के लिए प्रतिदस ग्राम 48,340 रुपे था वहीं 24 कैरेट के लिए प्रतिदस ग्राम 49,340 रुपे था कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जबाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत द्वा धन्यवाद आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है विजयराज, राजेश कुमार, जै कुमार पंडित, श्वेताराय प्रजापती, मनीश मोहरा, बाबुल कुमार, मनोज पांडे, कलेशवर पांडे, प्रियमल यादफ, अनिल कुमार, फयाज अंसारी, बावर अली, मंटु रजक कुमार, विवे कमलेश प्रसा लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे, तो चलिए बढ़ते हैं, आज के सवाल की और, आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारत की तरफ से दूसरे T20 मैच में दर्च की गई, जीत में किस खिल पैर करें, धन्यवाद